श्री गनेशा या नमाहा, नमश्कार दोस्तो दोस्तो, चंद्रमा हमारे देनिक राशी फल में काफी महत्व रखते है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उसी साब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है तो चलिए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आप पर किस तिरे का प्रभाव डालने वाले है इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में चोथे भाव में रहेंगे जी हाँ, चोथे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता, तो इस दिन आपको थोड़ा साउधान रहना जरूरी होगा, साउधानी अबरतनी जरूरी होगी, ये समय आपके लिए मिला जुला भी साबित हो सकता है, इस दिन अगर आप पैसों का निवेश करना चाहते ह तो सोच समझ कर करें, और अगर टाल दे तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, इस समय में कुछ मामलों में साउधानी बरतना जरूरी रहेगा, किसी तरह के लापरवाही आपको इस समय में महंगी पढ़ सकती है, इस दिन आपको सिरदर्द की शिकायत रह सकती है, आप मा साउधानी और समझदारी से काम लेना होगा, साउधानी बरतनी जरूरी रहेगी, नहीं तो आप किसी गलत नतिये पर पहुच सकते हैं, इस समय में आपके बिजनेस के क्षेतर में दिन ठेक ठाक सा रहेगा, कुछ अडचनों का सामना आपको करना पड़ सकता है, लेकिन फि नोकरी के क्षेतर में आपके काम के क्षेतर में काम का प्रेशर आप पर ज्यादा रहेगा, लेकिन आपके काम की प्रेशन साभी होगी, आपके काम को सहारा जाएगा, इस समय में आपके बॉस के साथ रिष्टे अच्छे रह सकते हैं, इस समय में अगर आप नोकरी ढून र चाहते हैं तो समय इन प्रकार से इन चीजों के लिए ठीक टाक रहेगा अच्छा तो नहीं कह सकते हैं इस समय में आपके भोतिक सुकों में रुद्धी होगी कोई नया सामान घर आ सकता है इस समय में आपकी इच्छाए कई मामलों में पूरी हो सकती हैं अगर स्टूडंस की बात करें तो स्टूडंस के लिए ये समय मिला जुला सरहेगा ना ज्यादा अच्छा ना ही ज्यादा बुरा आप पढ़ाई में पूरी तरीके से कॉंसेंट्रिट नहीं कर पाओगे आपके मन में इस दिन कई प्रकार के विचार आ सकते हैं आपका ध्यान बाहरी दुनिया म थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेकिन ठान ले निश्चे कर ले तो आप कोई भी चीज कर सकते हो और आज आप जितने भी विद्या ग्रहन करोगे वो आपके काम जरूर आएगी ये एक खास बात रहेगी आपकी मैरेड लाइफ इस समय में बहुत अच्छे रहेगी एक दु परा रहेगा काफी शुब रहेगा पार्टनस की बीच अच्छा तालमेल रहेगा लव लाइफ के लिए भी हर प्रकार से दिन अनुकुल ही है आज आपकी सेहत भी ठीक ठाक रहेगी फिजिकली आप काफी फिट रहोगे लेकिन मेंटली थोड़ा डिस्टर्ब रह सकते हो मा परिशानियों में भी आपको आराम मिल सकता है आज एक बात का ध्यान जरूर रखे चंदर के चोते घर में होने से आपको चिड़ चिड़ाहट होगी छोटी चोटी वज़े से आप जगड़े भी कर सकते हो तो इस दिन इस तरह की बाते दिखाई देती है तो आपको शान्त का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डाले और आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना जरूर करे इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तेमाल करना बहुत शुब रहेगा और दो अंक आपके लिए लकी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल अधाच्छ रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बात ए वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मयनत के साथ साथ भाग्य का साथ जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है पर की वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं। दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते च दिखान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे क ज़त को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगा ही ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहा वरना आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला, इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्नुक उर्जा का आमना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चेड़ चेड़ाहट होती है और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदका नहीं है, जी हाँ वो अशुब माना जाता है, घर में मकडी का जाला होना अशुब है, इस से आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं, तरकी ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद